के जीवन को सुखम बनाना आईए सिधा देकर चलते हैं इस वर्स के बजट में भी रोदोगी की का समचित उप्योग कर सामान मानव के जीवन को ज्यादा से ज्यादा बहतर बनाने के उद्देश से कई योजनाओं और काविकर्मों की घोशनाएं की गई हैं इन में इमर्जिंग टेकनोलोजी, विसेश रूप से आर्टिफिशल इंटेलिजेंस, 5G, प्रियोग साला में विक्सी डाइमंट्स, डेटा गवर्नेंस और इनोवेशन, अनुसंधान और विकास जैसे हैं E-Courts Platform, नयाई की सुविधा, Automatic Address Update, सुविधा से जन्मानस की परिशानी को कम किया जा सकता है NTTDG Local के उप्योग से विवसाइग संस्थाओं को पेपरलेस बनाने पे जोर दिया जाएगा Common Business Identifier, Unified Filing Process, विवाद से विश्वास, एजैसे कार्यों के माध्यम से विशेश रूप से छोटे विवसाइओं को और उनके कार्यों को आसान किया जा सकेगा इनके Effective और Time Bound Implementation पर आज इस Webinar में चल्चा की जाएगी अब मैं आज दुने प्रदान मंत्री जी से मारुक दर्शन की प्रार्शना करता हूँ माने प्रदान मंत्री जी नमस्कार National Science Day पर हो रहे आज के Budget Webinar का विशय बहुती महत्वपूर्ण है 21 सदी का बदलता हुआ भारत अपने नागरीकों को टेकनोलोजी की ताकत से लगातार नागरीकों को एमपावर कर रहा है बीते वर्षों में हमारी सरकार के हर बजेट में टेकनोलोजी की मदद से देश वासियों की इज अफ लिविंग बढ़ाने पर जोड दिया गया है इस बार के बजेट में भी टेकनोलोजी लेकिन साथ साथ यूमन टच को प्रात्मिक्ता यह हमारा प्रयास हुआ रहा है साथ क्यों एक जमाना था जब हमारे देश में सरकार की प्रात्मिक्ताओं में बहुत जादा विरोधा भास नजराता था समाज का एक वर्ग ऐसा था जो चाहता था कि उनके जीवन में हर कदम पर सरकार का कोई कोई इंटर्वेंशन हो सरकार का प्रभाव हो यहनि सरकार उनके लिए कुछ न कुछ करे लिकिन पहले की सरकारों के समय इस वर्ग ने हमेशा अभाव ही मैसुस किया अभाव में जिन्दगी जूजने में ही निकल जाती थी समाज में ऐसे लोगों का भी वर्ग था यह दूसरे प्रगार का था जो स्वयम के सामर्थ से आगे बढ़ना चाहता था लेकिन पहले की सरकारों के समय यह वर्ग भी हमेशा सरकारी दखल, भाती-भाती की रुकावटे डगर-डगर पर महसुस करता रहा हमारी सरकार के बीते कुछ वर्षों के प्रयासों से अब यह स्थीती बदलने लगी है आज सरकार की नीतिया और निन्यों का सकारात्मक प्रभाव हर उस जगह देखने को लगा है जिसकी सबसे ज़्यादा जरुरत है हमारा प्रयास हर गरीब और वन्चित के जीवन को आसान बना रहा है उनकी इस अफ लिविंग बढ़ा रहा है लोगों के जीवन में सरकार का दखल और दमाव भी कम हो रहा है आज लोग सरकार को रास्ते की रुकावट नहीं मानते हैं बलकि लोग हमारी सरकार को नए आउसरों के केटालिस्ट के रुक तौर पर देखते हैं और निश्चित तौर पर इसमें टेक्नोलोजी की बहुत बड़ी भूमिका रही है आप देखिए टेक्नोलोजी वन नेशन वन राशनकार का आधार बनी और इससे करोडों गरीबों को पार दर्शिता से राशन मिलना सुनिश्चित हुआ और दूसरे जो प्रवासी मजदूर होते हैं जो माइगरंट लेबरर्स होते हैं उनके लिए तो एक बहुत बड़ा आशिरवाद बन गया टेक्नोलोजी जन्धन अकाउंट आधार और मुबाईल इन तीनों के करोडों गरीबों के बैंक खातों में सीधे पैसा भेजना संबव हुआ उसी प्रकार से टेक्नोलोजी आरोग्य सेतू और कोविन एप उसका एक महत्वप्रण साधन बनी और इससे कोरोना के दवरान ट्रेसिंग और वेक्षिनेशन में बड़ी मदद मिली हम देखते हैं आज टेक्नोलोजी ने रेलेवे रिजर्शन को और अधुनिक बनाया और सामान्य से सामान्य मानवी कोई इस पर कितना बड़ा सिर्दर दूद हो गया कॉमन सर्विस सेंटर का नेटवर्ग भी गरीब से गरीब व्यक्ति को टेक्नोलोजी के माध्यम से सरकारी सेवाओं के बड़ी आसानी से जोड़ रहा है ऐसे अनेक फैसले लेकर हमारी सरकार ने देशवासियों की इज आफ लिविंग बढ़ाई है साथियों आज भारत का हर नागरिक इस बड़लाग को पस्ट तौर पर महसूस कर रहा है कि अब सरकार के साथ समवाद करना कितना आसान हो गया है एनि सरकार तक देशवासियों आसानी से अपनी बात पहुँचा रहे है और उसका समाधान भी उन्हें तिरंत मिल रहा है जैसे टैक्स से समंदित सिकायते पहले बहुत ज़्यादा होती थी और उसके कारण उसके माध्यम से टैक्स पेर्स को कई तरीके से परिशान किया जाता था इसलिए हमने टेकनोलोजी की मदद से टैक्स की पूरी प्रक्रिया को फेशलेस कर दिया अब आपकी सिकायतों और उसके निप्तारे के बीच कोई व्यक्ती नहीं सिर्फ टेकनोलोजी है यह मैंने आपको एक उधारन दिया है लेकिन दूसरे विभागों में भी टेकनोलोजी की मदद से हम जादा बहतर तरीके से समस्याओं का समाधान कर सकते हैं अलग-अलग भिभाग अपनी सेवाओं को ग्लोबल स्टांडर का बनाने के लिए मिलकर टेकनोलोजी का उप्योग कर सकते हैं इससे एक कदम आगे बढ़ते हुए हम उन छेत्रों ते भी पहचान कर सकते हैं जहां सरकार से समवाध को और आसान बनाया जा सकता है साथियों आप जानते हैं कि हम मिशन कर्मयोगी के द्वारा सरकारी कर्मचारियों को ट्रेनिंग दे रहे हैं इस ट्रेनिंग के बीछे हमारा उद्देश्ट यही है कि कर्मचारियों का सिटिजन सेंट्रिक बनाया जाए इस ट्रेनिंग कोर्स को अपडेट करते रहे डे के ज़रुरत है लेकिन इसका बहतर प्रणाम तभी मिलेगा जब इसमें बढ़लाव लोगों के फिडबेक के आधार पर हो हम एक ऐसा सिस्टिम त्यार कर सकते हैं जिससे ट्रेनिंग कोर्स को बहतर बनाने के लिए लोगों के सुझाव मिलते रहे साथियों टेकनोलोजी हर किसी तक सही और सटिक इनफर्मेशन पहुँचा कर सब को आगे बढ़ने का समान अवसर दे रही है हमारी सरकार टेकनोलोजी को बढ़ावा देने के लिए बड़े पैमाने पर इन्वेस्ट कर रही है हम भारत में आधुनिक डिजिटल इंफरासेक्टर तयार कर रहे है साथि ये भी सुनिशित कर रहे है कि डिजिटल करांती का फायदा समाज के हर वर्क तक पहुँचे आज जेम पोर्टल जी इ एम जेम पोर्टल ने दूर दराज के छोटे दुकांदार या रेडी पट्री वालों को भी ये अवसर दिया है कि वो सरकार को सीधे अपना प्रोड़क्त बेच सके इनाम ने किसानों को अलग-अलग जगहों के खरीदारों से जुड़ने का अवसर दिया है अब किसान एक ही जगह रहते हुए अपनी उपज का सबसे अच्छा मुल्य पास सकते हैं साथियों आजकल 5G और AI की चर्टा तो काफी दिलों से हो रही है ये भी कहा जा रहा है कि industry, medicine, education, agriculture और तमाम सेक्टर में बड़े बदलाव आने वाले हैं लेकिन अब हमें अपने लिए कुछ विशेस लक्ष ताय करने होगे वो कौन से तरीके हैं जिससे इस technology का उपयोग सामान ये मानवी की बहतरी के लिए किया जा सकता है वो कौन से सक्टर से हैं जिन पर हमें जादा ध्यान देने की जरूरत है क्या हम समाज की दस ऐसी समस्याओं की पहचान कर सकते हैं जिनका समाधान AI के माध्यम से हो सकता है जब हम hackathon करते हैं देश के नवजवानों के सामने technology के द्वारा solution की बात करते हैं लाखों नवजवान जूडते हैं और बत अच्छे solution देते हैं साथियों technology की मदद से हम हर व्यक्ति के लिए DG Locker की सुविधा लेकर आए हैं अब DG Locker for entities की सुविधा है यहां कंपनियां MSME अपनी फाइलों को स्टोर कर सकते हैं और उसे विबिन रेगुलेटर्स और सरकारी विभावकर के साथ साजा कर सकते हैं DG Locker के concept को और विस्तार देनी की ज़रूत है हमें देखना होगा कि और किस तरीके से लोगों तक इसका फाइदा पहुंचाया जा सकता है साथियों पिछले कुछ वर्षों में हमने MSME को सपोर्ट करने के लिए कई महत्वपन कदम उठाए हैं इस बात पर मन्थन की जरूत है कि भारत के लगू उद्योगों को बड़ी कमपनी बनने में कौन-कौन सी बाधाएं आती हैं हम छोटे व्योसायों और छोटे उद्योगों के लिए कम्प्लाइंस कोस को कम करना चाहते हैं आप जानते हैं कि बिजनेस में कहां जाता है कि टाइम इज मनी इसलिए कम्प्लाइंस में लगने वाले समय की बचत का मटलब है compliance cost की बचत अगर आप अनावश्यक compliance की list बनाना चाहते हैं तो यही सही समय है क्योंकि हम पहले ही 40,000 compliance की खत्म कर चुके हैं साथियों सरकार और लोकों के बीच विश्वास की कभी गुलामी की मानसिकता का परणाव है लेकिन आज छोटी गलतियों को decriminalize करके और MSME लोन के गारंटर के तोर पर सरकार ने लोगों का भरोसा जीता है लेकिन हमें रुकना नहीं है हमें ये भी देखना होगा कि दुनिया के दूसरे देशों में समाज के साथ विश्वास मजबूत करने लिके क्या किया गया है हम उनसे सिकर अपने देश में भी वैसे प्रयास कर सकते हैं साथियों बजेट या किसी सरकारी पॉलिसी की सफलता कुछ हद तक इस बात पर निर्भर करती है कि उसे कितने अच्छे तरीके से तयार किया गया है लेकिन इससे ज़्यादा उसे लागू करने का तरीका महत्वपून होता है इसमें लोगों का सहयोग बहुत एहम है मुझे विश्वास है कि आप सभी स्टेक होल्डर्स के इंपूट से इज ओफ लिविंग को और ज़्यादा बढ़ावा मिलेगा और मैं जरूर कहना चाहूंगा कि हम ये कहते हैं मैनिफेक्टरी हब बनाना जीरो डिफेक्ट, जीरो इफेक्ट ये हमारे लिए प्राफिकता होनी चाहिए हमारी क्वालिटी में कोई कॉम्प्रमाइज नहीं होना चाहिए और उसमें टेक्टनोलोजी बहुत मदद कर सकती है हम टेक्टनोलोजी के मदद से प्रोडक्शन में बहुत बारीक्यों तक बहुती फिनिश में में प्रोडक्ट लेकर कर आ सकते हैं और तभी ग्लोबल मार्केट हम कैप्चर कर सकते हैं हमने इस बात को स्विकार करना होगा कि 21 सदी टेक्नोलोजी ड्रीवन है जीवन में टेक्नोलोजी का प्रभाव बहुत बढ़ने वाला है हम सिरफ अपने आपको इंटरनेट और डिजिटल टेक्नोलोजी तक सिमीत न रखे उसी प्रकार से जैसे आज अप्टिकल फाइबर ने गाउं गाउं पोहत रहा है पंचायद तक पहुंचेगा वैलनेस सेंटर पहुंचेगा टेली मेडिसिन चलेगी इवन हेल्ड सक्क्टर भी पूरी तरह टेक्नोलोजी ड्रीवन हो रहा है आदेश बहुत बड़ी मात्रा मैं जैसे डिफेंस में हम बहुत कुछ आयात करते है हम हेल्थ में भी बहुत कुछ आयात करते हैं क्या मेरे देश के उद्योग जगत के लोग टेकनोलोजी में अपग्रेडेशन करके उद्धिशा में नहीं जा सकते हैं और इसलिए अब जैसे अप्टिकल फाइबर गाउं गाउं पहुंच रहा है जब तक प्राइवेट पार्टी सेवा ही लेकर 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 लेक आए और इसलिए आप सभी stakeholders से मेरा बहुत आगरे है कि आप 21 सदी जो कि technology driven सदी है उसको हम जितना जल्दी फैलाएं जितना जल्दी सरल बनाएं जितना जल्दी जन सामान्य को empower करने वाला बनाएं उतना देश का भी लोगों का भी कल्यान होने वाला है और 2047 में विक्सीद भारत के लक्ष को प्राप्त करने में टेक्नोलोजी हमें बहुत बड़ी ताकत दीती है और हम भाग्यवान है कि भारत के पास नेचरल गिप्ट है हमारे पास टैलेंटेड यूथ है स्कील मैन पावर है और भारत के गाहों के लोगों को भी टेक्नोलोजी का एडप्शन की केपबिलिटी बहुत बड़ी है हम कैसे इसका पादा उठाएं मैं चाहता हूँ कि आप लोग विस्तार से इसकी चर्था करें बारिक्यों से चर्था करें और जो बजेक्ट आया है उसका उत्तम से उत्तम आउटकम केसे हो उसका उत्तम से उत्तम लाब लोगों तक कैसे पोहँचे इस पर आपकी चर्था जितनी गहन होगी यह बजेक्ट सार्सक होगा मैं आपको बहुत सुपामनाएद देता हूँ बहुत धन्यवाद